नमस्कार, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Pariksha World के इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज हम UPSSSC PET के लिए जो इंडियन इकोनॉमी का क्रैश कोर्स चला रहे हैं उसका अगला टॉपिक हम कवर करेंगे। तथा आज हम पढ़ने वाले हैं 1991 में भारत में आर्थिक सुधार एवं उसके बाद की अर्थव्यवस्था। तो यह जो टॉपिक है काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो आपको पता होगा 1991 में जो एलपीजी रिफॉर्म्स लाए गए थे उन्हीं के बारे में इस टॉपिक में हमें पढ़ना है। तो यह सिलेबस में आपके मेंशन है। तो इस टॉपिक से जुड़े जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट और पॉइंट बन सकते हैं उन सभी को आज के इस लेक्चर में हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए आज के वीडियो को शुरू करते हैं। तो आइए 1911 के 1991 के रिफॉर्म को देख लेते हैं। तो सबसे पहले आप याद रखिएगा जो नई आर्थिक सुधार नीति थी, यानी कि 1991 के जो रिफॉर्म्स थे, जिनको हम एलपीजी रिफॉर्म्स के नाम से भी जानते हैं। एलपीजी का मतलब क्या हो गया आपका, एल से लिबराइजेशन यानी कि उदारीकरण। इसे आप ध्यान दीजिएगा, उदारीकरण हो गया आपका एल से। पी से आपका प्राइवेटाइजेशन यानी कि निजीकरण हो गया आपका, और जी से आपका क्या हो गया, ग्लोबलाइजेशन यानी कि वैश्विकरण, यानी कि इसको शॉर्ट फॉर्म में हम कहते थे एलपीजी रिफॉर्म। 1991 का एलपीजी रिफॉर्म, जिसको नई आर्थिक सुधार नीति भी कहा जाता है, यह जो है किस सरकार के द्वारा लाया गया था? तो उस समय हमारे देश के प्रधानमंत्री थे PV Narasimha Rao. Most important fact 100% आपके एग्जाम में पूछा जाएगा। तो 1991 के जो सुधार, आर्थिक सुधार नीति लाई गई थी, जिसको हम एलपीजी रिफॉर्म्स के नाम से भी जानते हैं, उस समय हमारे देश के प्रधानमंत्री थे पीवी नरसिम्हा राव। तथा इसको प्रस्तुत किसने किया था एलपीजी रिफॉर्म्स को? तो जो नई आर्थिक सुधार नीति थी उसको प्रस्तुत किया था उस समय हमारे देश के वित्त मंत्री हुआ करते थे डॉक्टर मनमोहन सिंह। तो ये दो इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं जो आपको याद रखने हैं। एलपीजी रिफॉर्म्स यानी कि उदारीकरण की नीति, निजीकरण की नीति तथा आपके वैश्विकरण की नीति जो प्रस्तुत की गई थी 1991 में, वो किसकी गवर्नमेंट के द्वारा प्रस्तुत की गई थी? तो पीवी नरसिम्हा राव की सरकार के द्वारा प्रस्तुत किया गया था। उस समय यह प्रधानमंत्री थे तथा उस समय वित्त मंत्री थे और डॉक्टर मनमोहन सिंह, यानी कि इस आर्थिक सुधार नीति को जो है डॉक्टर मनमोहन सिंह ने सरकार के सामने रखा था। तो ये तीन इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको याद रखना है। इसके बाद आप देखिएगा, नई आर्थिक सुधार नीति को शुरू करने का प्रमुख कारण था खाड़ी का युद्ध तथा भारत के भुगतान संतुलन की समस्या। यानी कि नई आर्थिक सुधार नीति क्यों लानी पड़ी भारत में? क्योंकि उस समय खाड़ी का युद्ध चल रहा था तथा भारत की जो भुगतान और संतुलन की समस्या थी वह काफ़ी गड़बड़ा गई थी, जिस कारण से भारत को जो है विदेशी मुद्रा भंडार में भारत के कमी आ गई, जिस कारण से जो है भारत को समस्या का सामना करना पड़ा तथा नई आर्थिक सुधार लाने की पहल करनी पड़ी। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं 1991 से पूर्व भारत की आर्थिक नीतियों के बारे में कुछ विद्वानों का मानना था कि नियमन एवं नियंत्रण के लिए इतने सारे कानून बनाए गए थे कि आर्थिक जो विकास था वह भारत का रुक गया था। ऐसा माना जाता है कि 1991 से पहले मान लीजिए कोई विदेशी कंपनी अगर उसको भारत में आकर व्यापार करना है तो उसे इतने सारे रूल्स और रेगुलेशन के तहत होकर गुजरना पड़ता था कि वह कंपनी जो है यहाँ आने से इनकार कर देती थी। तो इतने सारे लाइसेंस उसको लेने पड़ते थे, तो इतने कठिन नियम बना दिए गए थे। इन नियम के कारण जो जो प्राइवेट सेक्टर की कंपनियाँ थी बाहर की, वे भारत में प्रवेश जल्दी नहीं कर पाते, जिस कारण से जो भारत की जो अर्थव्यवस्था थी वह पूरी तरह से बंद हो चुकी थी, जिसे आप ध्यान दीजिएगा। तो वही यहाँ पे बताया जा रहा है कि इतने सारे कानून बना दिए गए थे जिससे कि भारत का जो आर्थिक विकास था वह रुक गया था। उन्नीस सौ इक्यानवे में भारत को विदेशी ऋण का मतलब विदेशी ऋणों का सामना करना पड़ा। आप ध्यान दीजिएगा उन्नीस सौ इक्यानवे में जो है भारत को जो है विदेशी ऋणों का सामना करना पड़ा, यानी कि भारत के जो विदेशी ऋण थे काफ़ी बढ़ गए थे। पेट्रोल, डीजल आदि जैसी आवश्यक वस्तुओं का आयात करने के लिए सामान्य रूप से जो भारत में विदेशी मुद्रा रिजर्व रखा गया था वह सिर्फ पंद्रह दिनों के लिए ही शेष बचा था। तो आप सोच सकते हैं कि भारत के सामने कितनी विकराल आर्थिक जो है कंडीशन, आर्थिक संकट उत्पन्न हो चुका था। इसी कारण से जो है भारत ने जो है एलपीजी रिफॉर्म लाया गया। भारत में एलपीजी रिफॉर्म इन्हीं कारणों से लाया गया था पीवी नरसिम्हा राव की गवर्नमेंट के द्वारा। तो ये कारण आपको पता होनी चाहिए क्यों एलपीजी रिफॉर्म्स लाए गए थे भारत में। इसके बाद यहाँ पे आप देख रहे हैं इस वित्तीय संकट का जो उद्गम था 1980 के दशक में जो है जो अकुशल वित्तीय प्रबंधन था उससे के कारण हुआ था, यानी कि जो वित्तीय संकट भारत के सामने उत्पन्न हुआ ये 1980 के दशक का अकुशल वित्तीय प्रबंधन था। इसी कारण जो है भारत में वित्तीय संकट उत्पन्न हो गया। अब इस वित्तीय संकट से निकलने के लिए भारत ने क्या किया, तो इस वित्तीय संकट से निकलने के लिए भारत की मदद करता है आईबीआरडी, जिसको हम वर्ल्ड बैंक के नाम से भी जानते हैं सामान्य तौर पे। तो भारत को यह ऋण देने के लिए राजी हुआ तथा कुछ शर्तों पे, यानी कि उसने कहा, वर्ल्ड बैंक ने कहा कि आपको कुछ शर्तें माननी पड़ेंगी तभी हम आपको ऋण उपलब्ध करवाएँगे। तो कुछ शर्तों को मानने के बाद भारत को जो है वर्ल्ड बैंक ने जो है सात बिलियन डॉलर का ऋण दिया। तो अब वर्ल्ड बैंक ने भारत के सामने क्या-क्या शर्तें रखी थी इसे भी देख लीजिए। तो कुछ इंपॉर्टेंट शर्तों में दो इंपॉर्टेंट शर्तें कौन-कौन सी, जैसे भारतीय अर्थव्यवस्था का उदारीकरण किया जाएगा, यानी कि अब बाहरी कंपनियों को भी भारत के अंदर प्रवेश करने के लिए जो है खुली छूट दी जाएगी, यानी कि जो इतने स्ट्रिक्ट लाइसेंस थे उनको जो है और उनका जो रूल रेगुलेशन था उसको थोड़ा लचीला करना पड़ेगा, यानी कि उदारीकरण की नीति भारत को अपनानी पड़ेगी। इसके साथ निजी क्षेत्र के लिए लगे प्रतिबंध हटाए जाएँगे तथा डब्ल्यू भारत को डब्ल्यू टी ओ की सदस्यता लेनी पड़ेगी, यानी कि भारतीय अर्थव्यवस्था का उदारीकरण किया जाएगा, निजी क्षेत्र के लिए जो प्रतिबंध लगाए गए उनको जो है उसमें ढील दी जाएगी तथा भारत को वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का सदस्य बनना पड़ेगा। ये सभी शर्तें जो हैं भारत के सामने रखी गई थी जब सात बिलियन डॉलर का ऋण दिया था वर्ल्ड बैंक ने, जिसे आप याद रखिएगा। तथा इन सभी शर्तों को भारत ने मान लिया तथा नई आर्थिक नीति की घोषणा की गई। भारत ने एक जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को डब्ल्यू टी ओ की सदस्यता भी ग्रहण कर ली थी, इसे भी आप याद रखिएगा। तथा जो उन्नीस सौ इक्यानवे के नई आर्थिक नीति थी उसके तीन इंपॉर्टेंट आयाम क्या थे मैंने आपको बताए थे। इस आर्थिक नीति के तीन इंपॉर्टेंट आयामों में निजीकरण था, उदारीकरण था तथा विश्वव्यापीकरण। निजीकरण मतलब आपका प्राइवेटाइजेशन, और उदारीकरण मतलब लिबराइजेशन और विश्वव्यापीकरण मतलब ग्लोबलाइजेशन, जिसको शॉर्ट फॉर्म में हम कहते हैं एलपीजी रिफॉर्म्स। तो इस आर्थिक नीति के तीन आयाम थे, इनके बारे में भी आपको याद रखना है। इसके बाद आप देखिए जो नई आर्थिक सुधार नीति उन्नीस सौ इक्यानवे में प्रस्तुत की गई थी, इसके मुख्य क्षेत्र कौन-कौन से थे? राजकोषीय नीति, मौद्रिक नीति, मूल्य निर्धारण नीति और विदेशी नीति, औद्योगिक नीति, विदेश विनियोग नीति, व्यापार नीति और सार्वजनिक क्षेत्र नीति। तो ये सभी इंपॉर्टेंट एरियाज थे जिनमें आर्थिक सुधार किया गया। तो अब हम आगे देखेंगे कि उन्नीस सौ इक्यानवे के आर्थिक सुधार नीति के तहत क्या-क्या इंपॉर्टेंट बदलाव आए भारतीय अर्थव्यवस्था में। यहाँ से आपके एग्जाम में प्रश्न डेफिनेटली देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद भारत, भारत में आरंभ हुई आर्थिक सुधार नीतियों में प्रतिबंधों को समाप्त कर दिया गया था और केवल निम्न छह क्षेत्रों को छोड़कर सभी उद्योगों के लिए जो है लाइसेंस व्यवस्था को समाप्त कर दिया। यानी कि उन्नीस सौ इक्यानवे में जो आर्थिक सुधार नीतियां लाई गई थी उनके तहत जितने भी प्रतिबंध लगाए गए थे उनको समाप्त कर दिया गया तथा केवल छह एरियाज को छोड़कर बाकी सभी उद्योगों के लिए लाइसेंस की व्यवस्था को समाप्त कर दिया। ये छह एरियाज कौन-कौन से थे? अल्कोहल, सिगरेट, इलेक्ट्रॉनिक्स, विमानन, रसायन एवं औषधि भेजज, भेषज। तो ये छह एरियाज थे जिनमें जो है लाइसेंस की व्यवस्था को रखा गया था। तो इसे भी आप ध्यान दीजिएगा, बाकी सब एरियाज में लाइसेंस व्यवस्था को समाप्त कर दिया गया। इसके बाद वित्तीय क्षेत्र में सुधार नीतियों का प्रमुख उद्देश्य भारतीय रिजर्व बैंक को नियंत्रक की भूमिका से हटाकर सहायक की भूमिका में रखना था। इसमें क्या-क्या कार्य किया गया वित्तीय सुधार में, तो आइए देख लेते हैं। तो बैंकों की पूंजी में विदेशी भागीदारी की सीमा पचास प्रतिशत तक कर दिया गया। इसके बाद बैंकों को अनुमति, बैंकों को अनुमति के बिना नई शाखा खोलने का अधिकार दिया गया, जिसे भी आप ध्यान दीजिएगा। वित्तीय सुधार में ये सभी चीज़ें करी गई थी। और बैंकों को पूंजी में विद-, बैंकों की पूंजी में विदेशी भागीदारी की सीमा पचास प्रतिशत कर दी गई। उसके बाद बैंकों को अनुमति के बिना ही जो है नई शाखा खोलने का अधिकार भी दे दिया गया। इसके बाद उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद भारतीय राजकोषीय नीतियों में बदलाव किए गए। कर व्यवस्था में सुधार एवं सरकार की कराधान और सार्वजनिक व्यय की नीतियों को भी सुधारा गया। करों को कम किया गया ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग कर भर सकें। इसमें क्या-क्या किया गया और राजकोषीय नीतियों में, तो प्रत्यक्ष कर उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद व्यक्तिगत आय पर लगने वाले करों में कमी आई। इसके बाद अप्रत्यक्ष कर में इसमें भी सुधार किए गए थे, इसे भी आप ध्यान दीजिएगा। उन्नीस सौ इक्यानवे में जो रिफॉर्म्स किए गए थे उन्हीं से रिलेटेड यह सभी फैक्ट हैं जो आप नोट डाउन भी कर सकते हैं। इसके बाद उन्नीस सौ इक्यानवे भारतीय मुद्रा यानी कि रुपया का अवमूल्यन किया गया। इससे भारत, इससे देश में विदेशी मुद्रा के आगमन में वृद्धि हुई। वर्तमान समय में रुपये एवं डॉलर का मूल्य स्वयं आयात एवं निर्यात के अनुसार निर्धारित होता है। सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों का चयन कर उन्हें प्रोत्साहित करने के लिए महारत्न, नवरत्न एवं लघुरत्न घोषित कर दिया गया। तो उन्नीस सौ इक्यानवे के जो आर्थिक नीति लाई गई थी उन्हीं के तहत जो है महारत्न कंपनियों को दर्जा दिया गया, नवरत्न और लघुरत्न कंपनियों को दर्जा दिया गया। तो इसे आप ध्यान दीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे आप देख रहे हैं महारत्न कंपनी में कौन कौन सी थी? I O C L, SAIL, O N G C.
N T P C, Coal India Limited, GAIL, भेल। उसके बाद नवरत्न में आपका मिल जाएगा H A L, B E L, M T N L, B P C L, S B I आदि। लघुरत्न में आपका B S N L, I R C T C इत्यादि कंपनियां थीं। इसके बाद अर्थव्यवस्था के खुलने से जो है एफ डी आई यानी कि फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट तथा F I I foreign institutional investment में तेजी आई। इसके बाद वर्ष उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे में सौ मिलियन डॉलर से बढ़कर जो सौ बिलियन डॉलर बढ़कर वर्ष दो हज़ार चौदह पंद्रह में तिहत्तर दशमलव सात, तिहत्तर दशमलव पाँच बिलियन डॉलर तक पहुंच गया था। इसे भी आप याद रखिएगा। इसके बाद आप देख रहे हैं यहाँ पे अर्थव्यवस्था से के खोलने से यहाँ पे तो इसको हमने देख लिया है। इसके बाद एफडीआई यहाँ पे आप देख रहे हैं एफ डी आई भारतीय उद्योगों में निवेश से संबंधित है तथा एफआईआई क्या है, केवल पूंजी बाजार में निवेश से संबंधित है। कॉन्सेप्ट भी आप याद रखिएगा। एफडीआई जो है जिसमें जो है विदेशी कंपनियां जब भारतीय उद्योग में प्रवेश करती हैं तो उसको हम एफडीआई करते हैं तथा एफआईआई केवल जो है पूंजी बाजार में निवेश से संबंधित होता है, इसे आप ध्यान दीजिएगा। वहीं अगर हम विनिवेश की बात करें जो इस रिफॉर्म के तहत लाया गया था, तो सरकार प्रतिवर्ष सार्वजनिक उद्यमों में विनिवेश का कुछ हिस्सा निर्धारित करती थी। डिसइन्वेस्टमेंट का मतलब क्या होता है कि जो भी सरकारी उपक्रम है उनमें से सरकार की जो भागीदारी है उसको कम करना, तो इसी को हम विनिवेश यानी कि डिसइन्वेस्टमेंट करते हैं। तो सरकार का लक्ष्य क्या था डिसइन्वेस्टमेंट का, यहाँ पे देख लीजिए आप, उन्नीस सौ इक्यानवे से उन्नीस सौ बानवे में पच्चीस सौ करोड़ रुपए का लक्ष्य था डिसइन्वेस्टमेंट का। उसके बाद वर्ष दो हज़ार चौदह से पंद्रह के मध्य छप्पन हज़ार करोड़ रुपए का लक्ष्य था डिसइन्वेस्टमेंट का, और वर्ष दो हज़ार उन्नीस से दो हज़ार बीस के मध्य एक दशमलव शून्य पाँच करोड़ रुपए लक्ष्य था सरकार का डिसइन्वेस्टमेंट था। तो ये सभी इंपॉर्टेंट सुधार किए गए थे उन्नीस सौ इक्यानवे में जो आर्थिक नीति लाई गई थी उसके तहत। तो I hope यह वीडियो आपको पसंद आएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching, thank you.